देवी और सज्जनों, आप सबने थंबनेल देखकरके तो अंदाजा लगा ही लिया होगा कि ये एक रुपे का सिक्का का ये प्रियोग आपके स्वास्थ से संबंधित हेल्थ-वाइज विभिन्न प्रकार के इसू देवी और सज्जनों, एक रुपे का सिक्का आपके हेल्थ से संबंधित समस्या को खत्म कर सकता है, आप कहेंगे ऐसे विडियो तो हमने हजारों देखे, सो देखे, पांसव देखे, दो देखे, चार देखे, कितने देखे मुझे भी अंदाजा नहीं है दर्सकों, देवी औ मैं आपको बताओं, ये कोई साधारन उपाई नहीं है, इस प्रकिडिया में तीन चीजें आपको चाहिए, एक समसान, दूसरा एक रुपे का सिक्का, और तीसरा आपका बिस्तर, ये तीन चीजें ऐसी हैं, जिसका प्रियोग करके, अच्छा ये उन लोगों को प्रियोग क करना है, जो बार-बार, बार-बार, बार-बार बिमार पड़ते रहते हैं, लग-भग, आज सर्दी था ठीक हुआ, कल बुखार लग गया, कल बुखार था ठीक हुआ, देवी और सजनों आज पेट खराब हो गया, आज पेट खराब था ठीक हुआ, सर में दर्द होने लग सरदर्द था ठीक हुआ, पाउं में मोच आ गया, पाउं में मोच था ठीक हुआ, हाथ तूट गया किसी न किसी प्रकार की समस्या लगी ही रहती है कुछ न कुछ हिल्थवाई जीशू आपके सामने में रहता ही है अगर ऐसी इस्थिति आपके सामने में भी आती है चाहे हूँ आपके माता के साथ हो, पिता के साथ हो, बच्चे के साथ हो, बिबी के साथ हो, पती के साथ हो, चाचा के साथ हो, चाची के साथ हो, भाई के साथ हो, बहन के साथ हो लेकिन उसको ये बात बतानी नहीं है जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ उसको ये वीडियो सेयर कर देना है कि इस वीडियो में जो है अपना देख लो और कर लो क्योंकि जब ही इस तरीका को तीसरा आदमी आपके द्वारा जानेगा जो आप ऐसा कर रहे हो ये जब ही कोई जान जाएगा तो टोटका की खास बात होती है कि इसको गुप्त रखना बहुत जरूरी होता है ये जैसे ही कोई तीसरा जानेगा वो फिल कर जाएगा वो सफल नहीं होगा और आपको इसका लाब नहीं मिल पाएगा देवी और सज्जनो आपकी जानकारी के लिए मैं बता दूँ कि तीन चीजों की विवस्था करनी है सबसे पहले एक रुपे का एक सिक्का इसमें कोई दिन बार महुर्थ की कोई आवश्चकता नहीं है एक रुपे का सिक्का पहले से ही खोज करके रख लेना है किसी को बताना नहीं है कि इसका परियोग क्या करना है नहीं तो वो फिल कर जाएगा ये मैं बार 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 कह रहा हूँ आपको दूसरी बात जब रात में आप सोने के लिए जाएं आप जिस जगह पर में भी सोते हैं डेली पर्मानेंट जो आपका बिस तरह है जैसे कि आप इस जहां पर मैं खरा हूँ आप यहीं पर में सोते हैं और रोज यहीं सोते हैं आज कोई महमान आ गया कहीं दूसरे जगह चले गए सोने के लिए तो उस दूसरे जगह पर में इसका परियोग नहीं करना है जहां पर डेली सोते हैं ज्यादा टाइम सोते हैं और आज भी वहीं सोएंगे उस जगह पर इसका परियोग करना है सिरहने में वो सोने बग चुपचाप दिभी को भी नहीं बताना है बच्चा को भी नहीं बताना है चुप चाप वो एक रुपे का सिkkha आपने डाल दिया किसी को पता भी नहीं लगा सिkkha चला गया सिरहने में बेड के अंदर आराम से सो जाना है रात में उस रात जो है सो इदम सुबा सुबा सबेरे सबेरे प्रयास करना है उठने का थोड़ा सा अंधेरा ही रहे ब्रभ महुर्त में तीन वजे, चर वजे, पाँच वजे सुर्योदे से पहले अगर उठ जाएं तो ज़्यादा बढ़िया है चुप चाप फिर से वो सिक्का निकालना है और जेब में रख लेना है ऐसे जगह पर में रखना है जो किसी को पताना चले और सिक्का कोई प्रियोग भी ना कर पाए नहीं तो फिर उसका दूसरा ही रियाक्शन हो जाएगा उसको रख लेना है आप चाहें तो लेटरिंग से हो आएं ब्रस कर ले, अस्टनान कर ले सारा प्रिक्रिया कर ले और सिक्का कहीं साइड में परा रहेगा ये B ग्रेड में आया A ग्रेड में क्या आया कि आप सो करके उठे वो सिक्का आपके जेब में है चुप चाप आप बिस्तर से उठे और बिना किसी से कोई बाचीत किये बिना किसी को कुछ बताए आप निकल परे। आपने पहले पता लगा लिया है कि आपके आस पास में समसान कहां पर मैं है। सब को बोल देना है कि जब आप जा रहे हैं तो आपको कोई टोके नहीं कोई ये नहीं पूछ है जो मैं कहां जा रहा हूं। ये बात पहले ही सब को देनी है क्योंकि कल जैसे ही आप जाने लगेंगे तो आपके माँ, आपके बाप, आपके बीबी, आपके बच्चे पूछ सकते हैं कि वही कहा जा रहे हूं तो इसलिए ये जानकाडी सब को पहले ही दे देनी है और वो एक रूपे का सिक्का लेकर के चुप चाप आपको असम समसान की तरफ मुख करके उसको फेकते हुए ये बोल देना है कि इस सिक्के के साथ मेरे सरीर में जितनी भी बिमारियां है जादू, मंतर जो भी हमारे उपर किया गया है वो सब इस सिक्के के साथ इस समसान में दफन हो जाए ये कह करके उस सिक्के को फेक देना है और फिर स मुर के देखते हूं, तो आपका ये टोटका फैल कर जाएगा. काम नहीं करेगी। उस वक्त कोई व्यक्ति आपको टोकना नहीं चाहिए, अगर किसी ने टोक दिया फेकते वक्त, अत्वा किसी ने पूछ दिया, वाई क्या करने आया था क्या कर रहा है फैल कर जाएगा आपका तोटका थोड़ा कठीन होता है ये इसलिए बहुत सोच समझ करके और धैरे से इसका प्रियोग करना है तरीका बहुत आसान है रिफीट कर देता हूं एक रुपे का एक सिक्का रख लेना है रात में सोते वक्त अपने तक्या के नीचे सिरहने के नीचे डाल देना है सुबह में उठना है चुप चाप उस सिक्के को लेना है बिना लेट्रिंग बाथरूम किये हुए बिना बरस किये हुए बिना पैसाब किये हुए आपने उस सिक्के को उठाया और चुप चाप आप ले करके असमसान क कि दरब आप बढव आप जा रहे हैं और से जा रहे हैं चार से जा रहे हैं पड़ जा रहे हैं कोई फारक नहीं पड़ता है लेगं को इस प्रकार से लोग पूच्छ ने साइकिल ले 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 बाइक ले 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 और स्पीर में आप निकल जाएं वहाँ पर मैं पहुंच करके आपको वह सिक्का जेब से निकालना है ऐसे अपने मुठी में दाहिने हाथ में पकरना है और मनहीमन बोलना है कि मैं जो ये सिक्का रात में अपने सिरहने के नीचे रख उदेश मेरा ये कि मैं जो बार बार बीमार पर जाता हूँ बार बार जो कुछ न कुछ जादू मंतर टोना हमारे साथ होता रहता है किसी ने किसी प्रकार की समस्या हमें हिल्थ वाई जाती रहती है वो सारी के सारी समस्या हैं हमारी इस सिक्के के साथ इस असमसान में समसान में दभन हो जाए इसी उद्देश से मैं ये सिक्का यहां फेकता हूँ कहके फेक देना है आप अन्भब करेंगे कि अगर आप सकता में आपने महिना में आपने एक बार भी ये टोटका अगर कर लिया अपने आप आपकी हिल्थ वाई जी सू दो चार छे महिने के अंदर में अपने आप कम होती चली जाएगी तोटका है तोड़ा समय लगता है लेकिन ये कम होती जाएगा और धीरे धीरे करके कुछी समय बाद ये फिनिस हो जाएगा इगर आप तुरंत सो करके उठते हैं और नहीं जा सकते हैं तो आप आराम से कोई दिकत नहीं है। आप लेटरिंग बात्रों जो भी करना है वरस उरस करना है भोजन व गेरा करके भी जा सकते हैं लेकिन ये सेकेंडरी है प्रिकलिया सेम करनी यही छोड़ासर वीडियो था हम चैनल को सब्सक्राइब करके इसके वेल आइकन के बटन को दमाए और अगर आप किसी की मदद करना चाहते हैं तो इस वीडियो को अपने वाटसेप में जितने कॉंटेक्स हैं सब को सेयर कर दें और मुख से किसी को ना बताएं कि आप क्या करने जा रहे हैं तब ही आपका बातेगा उसको वैसा फल देगा ठबगान तो आपको इसा है फल देगा। आपके माध्यमज्त अगर कोई स्वस्त बंदे महत्रम बूलिए राधए राधे